Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class seventh maths chapter ten algebric expressions की Exercise 10.1 का अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखने वाले हैं। तो देखिए जो क्वेश्चन है, identify the numerical coefficient of terms other than constant in the following. तो इसमें हम लोगों को क्या करना है, न्यूमेरिकल कोफिशिएंट बताना है टर्म्स के अलावा। तो जो पहला क्वेश्चन है इसमें हमें बोला गया है five minus three T square. ये हमारा जो है एक्सप्रेशन है। ये जो सबसे पहला होता है ये तो सिंपल सा हमारा एक्सप्रेशन होता है, इससे पहले की वीडियो में भी हम लोगों ने देखा था। अब हम लोगों को टर्म और कोफिशिएंट में बताना है कि भाई टर्म कौन सा है और कोफिशिएंट कौन सा है। कोफिशिएंट अभी समझेंगे कि क्या होता है। तो देखो इसमें टर्म क्या है, ये जो है ना जो टी है, जो वेरिएबल वाली जो चीज़ होती है वो होता है हमारा टर्म। तो टर्म इसमें है हमारे पास माइनस थ्री टी स्क्वायर। अब इस टर्म का ही कोफिशिएंट होता है, यानी कि जो ये टी स्क्वायर के साथ लगा हुआ नंबर है ना, ये कोफिशिएंट है। तो कोफिशिएंट हमारे पास आ गया माइनस थ्री। क्वेश्चन करते चलते हैं, हमें समझ में आता रहेगा। तो नेक्स्ट जो है वो है one plus T plus T square plus T cube. ये तो एक्सप्रेशन है। अब इसमें टर्म्स क्या क्या हो गए, काफ़ी सारे टर्म्स हैं। एक तो टी एक टर्म है, एक टी स्क्वायर टर्म हो गया और एक टर्म यहाँ पर हमारे पास टी क्यूब है। अब कोफिशिएंट क्या क्या निकलेंगे, टी के साथ कौन सा नंबर है, देखो जब कुछ भी नहीं दिख रहा है तो वन होता है। टी स्क्वायर का क्या कोफिशिएंट है, फिर से वन है, और टी क्यूब के आगे, इन सब के आगे इमेजिनरी वन लगा हुआ है, आप ये समझ लीजिए। कोफिशिएंट टी क्यूब का भी वन ही हो जाएगा। अब अगर हम थर्ड पार्ट देखें तो इसमें हमें बोला गया है hundred M plus one thousand N. अब इसमें टर्म्स कौन कौन से हो जाएंगे हमारे पास, तो एक ये टर्म हो गया और एक ये टर्म हो गया। तो हंड्रेड एम और वन थाउजेंड एन, क्यों? क्योंकि भाई एम एन ए बी ये जो होते हैं ना, इनके साथ जो भी नंबर है और ये पूरे अपने आप में टर्म होते हैं। कोफिशिएंट एम के साथ जो नंबर जुड़ा है तो हंड्रेड, और इसका कोफिशिएंट जो एन के साथ नंबर है यानी कि वन थाउजेंड थर्ड पार्ट का कोफिशिएंट हो गया। फोर्थ है देखो हमारा यहाँ पर, अच्छा sorry I am so sorry, मैंने फोर्थ पहले करवा दिया, आ, हाँ ठीक है, नहीं सही है। नेक्स्ट है minus P square Q square, हाँ ये नंबरिंग इसमें शायद गलत हो गई है थोड़ी सी। नेक्स्ट है P square Q square plus seven P Q. एक सेकेंड मैं वेरीफाई कर लेती हूँ बच्चों।
हाँ तो ये वाला जो है ये फोर्थ है, इसको मैंने थर्ड लिख दिया था शायद, है ना। हाँ, तो ये वाला हमारा फोर्थ पार्ट है जिसको मैंने थर्ड लिख दिया है, तो फोर्थ पार्ट लिख लीजिए आप इसको। और थर्ड पार्ट हम लोग अब देख लेते हैं। थोड़ा सा नंबर इधर उधर हो गया है, कोई नहीं, नंबर से इतना नहीं होता है। चलो अब हम इसका ना थर्ड पार्ट देख लेते हैं। फोर्थ हम पहले देख चुके हैं। थर्ड पार्ट, थर्ड जो है हमारा वो है x plus two x y plus three y. तो है हमारा x plus two x y plus three y, ये हमारा थर्ड पार्ट है। तो इसमें हमारा एक्सप्रेशन तो ये हो गया, टर्म क्या क्या हो गए, तो x और टू एक्स वाई और थ्री वाई, ये तो हमारे टर्म हो गए। कोफिशिएंट x का वन हो जाएगा, एक्स वाई का कोफिशिएंट टू हो जाएगा और y का कोफिशिएंट थ्री हमारे पास हो जाएगा। ठीक है, तो फिर से मैं यहाँ पर लिख देती हूँ एक्सप्रेशन, टर्म और कोफिशिएंट। तो इधर वाले हमारे एक्सप्रेशन हैं, इधर वाले हमारे टर्म हैं और इधर वाले हमारे कोफिशिएंट हैं। तो अब हम फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं, minus p square q square, ठीक है, प्लस सेवन पी क्यू। तो टर्म हमारा एक ये हो जाएगा और एक ये हो जाएगा, तो minus p square q square और सेवन पी क्यू। कोफिशिएंट इसका क्या हो गया, माइनस वन। क्यों? क्योंकि minus p square q square के आगे माइनस वन रहेगा और पी क्यू का कोफिशिएंट हो जाएगा सेवन। नेक्स्ट देखिए सिक्स्थ पार्ट है हमारा one point two a plus zero point eight b. ये देखिए यहाँ पे हमारा जो सिक्स्थ पार्ट है वो ये रहा। तो इसमें एक टर्म ये हो जाएगा, एक टर्म ये, जो प्लस या माइनस से अलग हुए होते हैं वही टर्म्स होते हैं। तो 1.2 ए और 0.8 बी, तो ए का कोफिशिएंट 1.2 हो जाएगा और बी का कोफिशिएंट 0.8 हो जाएगा। ये सिक्स्थ पार्ट हो गया। अब हम लोग सेवेंथ पार्ट देख लेते हैं। सेवेंथ पार्ट जो है वो हमारा है 3.14 आर स्क्वायर. तो इसमें हमारा जो टर्म है वो हमारे पास हो जाएगा 3.14 और इसका कोफिशिएंट हो जाएगा आर स्क्वायर. ये सेवेंथ हो गया। एट्थ हमारे पास है देखो टू एल प्लस बी, तो टू जो है वो कोफिशिएंट हो गया है और ये हमारा टर्म हो गया है, राइट। तो इसमें हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, ऐसे पहले ना एक बार ना ओपन करके इसको लिखना पड़ेगा। ये क्या है? ये है हमारा टू एल और टू बी। इसको अगर हम ओपन करेंगे तो two L plus two B, right, इस तरीके से आ जाएगा। तो एक ये कोफिशिएंट और एक ये, सॉरी एक ये टर्म और एक ये टर्म और इनका कोफिशिएंट दोनों का टू। नेक्स्ट देखिए एट्थ और नाइन्थ, इसका last part, zero point one y plus zero point zero one y square. तो इसमें ये दो तो टर्म हो गए हमारे, है ना, और इनका जो कोफिशिएंट हुआ वो ये हुआ ज़ीरो पॉइंट वन और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ये हमारे पास कोफिशिएंट आ गए। तो हमारा ये हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री। वीडियो पसंद आया तो like share subscribe. Thank you.